इलेवन में बने रहने के लिए बढ़ानी होगी स्पीड, बस इतने से बात नहीं बनेगी। केएल राहुल कीस्पोट््सीएजेंसियां। नई दिल्लीः श्रीलंका के खिलाफ सीरीज के दूसरे वनडे में केएल राहुल ने चौंसठ रन बनाए। पिछले 10 वनडे इंटरनैशल मैचों में यह उनकी दूसरी फिफ्टी थी। यह उनके करियर की सबसे धीमी अर्धशतकीय पारी रही। उनके 50 रन तिरानवे गेंदों में बने। अपनी खराब फॉर्में के चलते हाल फिलहाल आलोचना झेल रहे राहुल के लिए ये राहत भरी इनिंग्स होगी। वैसे वल्ल्ड कप वाले साल में इतने भर से बात नहीं बनने वाली, यह उनको भी पता होगा। इलेवन में बने रहने के लिए उनको लगातार अच्छी और तेज तर्रार पारियां खेलनी होंगी। टीम का लगातार सपोर्ट। तमाम आलोचनाओं के बावजूद राहुल को टीम मैनेजमेंट का लगातार सपोर्ट मिला है। राहुल ने कोलकाता में खेले गए वनडे के बाद कहा, टीम ने मुझे इस स्थान पर और इस भूमिका में रमने के लिए समय दिया है। जब आपको अपने कप्तान और कोच का साथ मिले तो इससे आपको फोकस करने में मदद मिलती है और टीम भी यही चाहती है। राहुल पिछले एक साल के दौरान या तो चोटिल रहे हैं या आउट ऑफ फॉर्म। पिछले 12 महीनों में उन्होंने 12 वनडे में पैंतीस दशमलव चार शून्य के औसत और उन्यासी दशमलव पाँच पाँच के स्ट्राइक रेट से तीन सौ चौवन रन बनाए हैं। File D U Y J U S मुझे थोड़ा अलग करना पड़ रहा है क्योंकि मुझे मिडिल ऑर्डर में बैटिंग के लिए आना होता है। विकेट कीपिंग और बैटिंग शरीर के लिए थोड़े ज़्यादा थकाव हो सकती है क्योंकि मैंने ये ज़्यादा लंबे समय के लिए नहीं किया है। केएल राहुल वनडे पचास इंटरनेशनल मैचों में पैंतालीस दशमलव चार तीन के औसत से अठारह सौ तिरसठ रन बना चुके हैं। टीम इंडिया के हेड कोच राहुल द्रविड़ बाएं इन दिनों केएल राहुल पर खास ध्यान दे रहे हैं। दुबई श्रीलंका के पूर्व कप्तान दिनेश चांदीमल ने सूर्यकुमार यादव सूर्य के लिए चांदीमल हैरान को भारतीय वनडे इलेवन में जगह नहीं मिलने पर आश्चर्य जताया है। उन्होंने कहा कि इस तरह का आक्रामक बल्लेबाज 30 से 50 रन की पारी से पूरे मैच का रुख मोड़ सकता है। उन्होंने कहा, ये दिखाता है कि भारतीय क्रिकेट में कितनी प्रतिभा है। मुझे फिर भी लगता है कि सूर्यकुमार यादव वनडे टीम का हिस्सा हो सकते हैं। उनकी रन बनाने की गति से काफ़ी फर्क पड़ता है। इससे टीम के दूसरे खिलाड़ियों का काम आसान हो जाता है।